सब कुछ उसके कंट्रोल में रहता है इसलिए पहले इंटेलिजन्स रिपोर्ट आ जाने तो हालकि वो देखने में ऐसा नहीं लगता है राजनीती और कुलिस पर भी उसका बहुत जोर चलता है कि उस पर एक गैंग का हाथ है जो कुछ भी कर सकता है शेर मार्केट, जीडीप, एंप्लॉइमेंट, फॉरिन इक्सचेंज सिर्फ इतना ही नहीं सर उन पर हाथ डालने का मतला में भारत की अर्थ विवस्था पर हाथ डालना ना टाक्स भरना पड़ता है, कोई क्रिमिनल रिकॉल्ज नहीं पॉलिस वाले आपको उठाके नहीं ले जाते हैं पब्लीक ही पॉलिस को मार रही है पॉलिस बेंच जला रही है तो आड़ेगा, वेलकम सर, आजाए कैसे अरेस्ट कर भाएंगे सर, तो गन बुझे देदो बिना एविडेंस के इकोरी मादूमों से मेरे पास ज्यादा ठाइम नहीं है इस तरह घुस्से में फैसला लेना अच्छी बात नहीं आराम से हंडल करना चाहिए अज के बाद अप्टी शकल मत दिखाना हुजे चुंजा और ये पता कहा गुसे दी आगे से टिंग और पीछे से टॉब सब को दिखे रहे कारी और पाइसे दो में ठोड़के जा रहो लेके जा कल तक उठालूँगा और कुछ पाइसे चाहिए तो ले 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 ला इससे तुम्हारा आत्मी पकड़ा किया बांद कर रखा है उसे चल्दी खतम कर दो इसको मैं ढूंड रहा था तो खुट चल के तेरी पास आदे तो खुट चल के तेरी पास आदे तो प्राइब काड़ों के सहरा अपना पो बचाने का पूरा भोगा दिया जएगा अंधियार अंजर छोड़के बहार आजाओ तो ड़ा चाह बाद जाओ बार जाओको लेकिन नहीं तुमारे कॉन्पिडेंट को कम नहीं करना चाहता पहले प्लान बनाओ झाल झाल